SGS, ITS के प्रबंधन विभाग वरा सनिवार को एलूमनाई मीट के साथ दस्वा इस्थापना दिवस मनाया गया मुख्य अतित भासकर इंडस्ट्रीज के निदेशक अखिलेश राठी थें विशिष्ट अतित मनोज कुमार जैन थें दोनों अतितियों ने इस्टूडेंट्स को जीवन के अदभुत परिणाम पाने के लिए निस्वार्थ भाव से कारि करने के लिए निर्देशित किया कारिकरम में मौजूद पूर्वी स्टूडेंट्स देश दुनिया में अच्छे पदों पर कारे रत हैं उन्हों ने अपनी उपलब्धी के लिए संस्थान के परति आभार व्यक्ति किया पूर्वी स्टूडेंट्स ने अपने अनुभो शेयर कियें जिनका लाउफ वर्तमान स्टूडेंट्स ने लिया पूर्वी छात्रों ने अपने दौर के मजेदार किस्से सुनाए उन्होंने अपने कॉलेज के दिनों को याद करते हुए बताया कि कैसे वे अपने कॉलेज के दिनों में पढ़ाई के साथ मस्ती भी किया करते थे कॉलेज की दोस्ती यारी पढ़ाई लिखाई घुमना फिरना आज भी बहुत याद आता है उन्होंने कहा कि हम बड़े हो गए हैं लाखों कमाने लग गए हैं पर आज भी उन दिनों को याद करते हैं जब जेब में 100 रुपय भी नहीं हुआ करते थे पर फिर भी माथे पर चिंता की शिकन नहीं होती थी वो समय ही कुछ और था इस्टूडेंट लाइफ सबसे बेस्ट लाइफ होती है इस समय को भरपूर जीना चाहिए उस समय बाके चिंताओं को छोड़ देना चाहिए क्योंकि ये वक्त दुबारा लॉट कर नहीं आएगा बेरो रिपोर्ट विराट 24 निउज मेरा नाम दिटेश है इस समय बाके चाहिए एक किस्ता सुनारा साहता हूँ क्या हुआ था कि हम लोग हस्टल में ट्रिंक कर रहे थे और सड़नली वहाँ पर हमारे सारा गुपका लूप मेंबर हमारे बैक्टोबेतर चाहिए तो 5-6 नेंबर है इस सड़नली वहाँ पर पूरे लब जो महाल था उसकी पीच में एकटम से दर्पदी से रिंग रहे थे तो सब के फेसे बास ग्रमेटिक एंस अब रहे गए थे कि देख कर कि क्या होगा क्या नी होगा सर में हम भो रहाँ रहे है तो बस इस मोमेट पर आशा हम गगा कि इननों अंगा नाम लिख लो और इननों मोँ पही मतलगे जाओ और जो कुछ होगा मैं हंडल कर लोगा नेक्स यह हम लो कितना जादा थार होगा थे कि क्या होगा सर को कैसे टेस करेंगा and will eventually will be in the in front of the director's ward and so on so classes normally jadhi, sabkush normally handle ho gya and next day sir bolta hai ki agar tum log enjoy karthu kuch bhi karthu to pula aise karo ki doosrko ko pata na chalai modern ko pata na chalai so that was the epic moment which we had in our time and where har saal college na graffi di hodak tha so there was a in I guess 2004 team my team was allocated a wall which was outside college which was a boundary wall that was kuch parpe so rath ko do bhaje we were all sitting and the team was wainting and poora bhaj hodak meri class ke saare log were sitting out there and koi khana leke aara hai, koi wistar leke aara hai baari show rahi hai, doggies bhoom rahe hai so college has been a situation or a story in my life where I have learnt a lot I have played around a lot I have studied a lot par joh play around ki hai na usse gofwa alisik me gofwa hai